दोस्तो विश्व के विज्ञान और इंजिनिरिंग के लिए गुजरात के एहमदाबाद में इस्थित सीधी बशीर मस्जित एक रहस से बनी हुई है रहस से मैं सीधी बशीर मस्जित ऐसी है कि वह इस तरह से हिलती है जैसे की कागच की बनी हो कोई भी व्यक्ति इसे हिला सकता है लोग आते हैं और मस्जित की एक मिनार को हिलाते हैं ऐसे करते ही मस्जित की दूसरी मिनार खुद बखुद हिलने लगती है अखिर इसके पीछे का क्या रहस से है मस्जित की बनावट कैसी है इन सब के बारे में सोचकर इंजिनियर्स भी हैरान है दोस्तो लेकिन छोटो नाई चैनल ऐसी किसी भी बात के सच या जूट होने का दावा नहीं करता है ये जानकारी इंटरनेट पर दी गई जानकारी के अनुसार है अगर आपने हमारे चैनल छोटो नाई को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे और वीडियो देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें दोस्तो नोटिफिकेशन बेल को भी ओन कर लें ताकि हमारे आगे के वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे जी हाँ दोस्तो यह बात एकदम सच है आप बेशक यकिन ना करें लेकिन सालों बात भी कोई नहीं जान पाया है कि ऐसा क्यों होता है जब सालों पहले इस बात का पता चला था तो शुरुवात में तो ऐसे लगता था कि जैसे मस्जिद गिरने वाली है कई इंजिनियर्स यहां आई और उन्होंने इसके जाच के लेकिन तब भी मस्जिद में कोई कमी किसी को नहीं नजर आई यहां तक कि मीनार की मजबूती को भी ना पा गया तो मजबूती पूरी थी तब इस बात का खुलासा हुआ कि सीधी बशीर मस्जिद का हिलना एक रहस्य है यहां आने वाले लोग इसे अल्ला का चमतकार बताते है सभी को पूरा यकीन है कि मस्जिद को कुछ नहीं होने वाला है वैसे इस बात का खुलासा तो सन 1947 से पहले ही हो गया था कि रहस्य मैं सीधी बशीर मस्जिद ऐसे जूलती है जैसे कि इनसान जूले पर बैटा हो जब अंग्रेजों को इस बात का पता चला था दोस्तों जब अंग्रेजों को इस बात का पता चला था तो उन्होंने इसके जाच कराने की सोची ब्रिटेश शाषन काल में इस रहस्य को समझने के लिए ब्रिटेशन से इंजीनियर्स बुलाई गए थी उन्होंने मिनारों के आसपास खुदाई भी की थी लेकिन सारी कोशिशे बेकार ही रही यह जानकर आस्चरी होगा कि अनेको बार भुकंब के जटकों से यहां की जमीन तो हिले लेकिन ये मिनारे जसके तस खड़ी रही दोस्तो इस इमारत ने जनवरी 2001 में आये भुकंब को भी झेला है जिसने भारत में काफी तबाही मचाई थी कब हुआ था रहस समय शीदी बशीर मस्जित का निर्माड दोस्तो इतिहास की जानकारों के अनुसार इस मस्जित का निर्माड 1461 से 1464 में हुआ था मस्जित सीदी बशीर की देखरेक में बनी थी इसलिए इस मस्जित का नाम सीदी बशीर है उनका देहन्त होने के बाद उन्हें यहीं पास में ही दफनाया गया था क्यों हिलती है मस्जित? इस रहस से मैं सीधी बशीर मस्जित के हिलने का रहस से यह बताया जाता है कि इसके निर्माड में ऐसे पत्थरों का प्रयोग किया गया है जो कि लचिले हैं वैसे ऐसे पत्थर आज तक नहीं पाए गई किन्तु शायद उस समय ऐसे पत्थर पाए जाते हो जिससे कि इस मस्जित का निर्माण हुआ है लेकिन एक सवाल ये भी उठता है कि अगर ऐसे पत्थर उस समय पाए जाते थी तो ऐसी केवल एक ही संग्रचना क्यों बनी दोस्तों आपको क्या लगता है अपनी राई कमेंट बॉक्स में जरूर दे रहस समय शीदी बशीर मस्जित या हिलती मिनारों की मस्जित भारत की इकलोती ऐसी रहस समय मस्जित है दोस्तों कहीं आप ये तो नहीं सोच रहें कि इस मस्जित की मिनार को हिलाने पर आपको मिनार हिलती हुई दिखाई देगी दरसल दोस्तों ऐसा नहीं है बलकि इसकी मिनार को हिलाने पर आप इसको महसूस कर सकते हैं हाँ पाने की कटोरी मिनार पर रखने के बाद अगर मिनार हिलाई जाए तो पानी हिलता हुआ साफ देखा जा सकता है दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक और शेयर करना ना भोले आप हमें फेस्बुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं और आप हमारी वेबसाइट छोटुनएट.com पर भी वेजिट कर सकते हैं